नमस्कार दोस्तों आप सबका स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल कमार्सवर्ड इंडियन हिस्ट्री के सेग्मेंट को आजे बढ़ाते हुए आज हम बात करेंगे दूसरे धर्मगरं ये यूर्वेर के बारे में इससे पहले हमने अपने प्रतम धर्मगरं रिक्मबेद के बारे में चर्चा के थी ये यूर्वेर हमारे भारतिय इतिहास का दूसरा प्रमुक धर्मगरं जाता है जिससे की हमें इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है युजिरुबेद में मुक्यट है पार्ट में पड़े जाने वाली मंत्रों या रिचाओं का बनन मिलता है इसके साथ साथ जो बली के लिए जो निमावली है अर्था बली देते समय किस निमावली का पालन किया जाएगा उसकी जानकारी भी हमें यह युर्वेट से मिलती है जो मिलती इसका पाठ करता होता है अर्था जो इस दिनत को पड़ता है उसे अत्वर्यों के नाम से जाना जाता है योग्यों में कौन कौन से नियम तदा क्या क्या प्रागान है इसकी जानकारी हमें यह युर्वेट के द् होती है बलिधान के समय क्या निवामनी है उसकी जानकारे भी यह युरुवेद के द्वारा प्रदाने की जाती थी यह युरुवेदी एक ऐसा धर्मगरंथ है जो गद एवंपद दोनों में लिखा दिया है बहुत सो कॉम्पटिशन इजाम में यह पूछ लिया था है कि बार धर्मगरंथ गद्य और पद्य दोनों में लिखा दिया है तो कौन्च अगरंथ है यह युरुवेद एक ऐसा गरंथ है जो गद्य और पद्य दोनों में लिखा दिया है अब हम बात करते हैं तीसरे धर्मगरंथ की जिसका नाम है सामबेद क्या नाम है सामबेद सामबेद क हर्था यह ऐसा गरंथ है जो की मुख्यत है गान से स्वन्दित है इसमें यग्य के समें कौन-कौन से मंत्रों का उचारन या गान किया जाएगा उसके जानकारी सामवेद में दिए यह तदा जो विवेदी सामवेद का उचार करता है या सामवेद को पढ़ता है उसे उदाक्तरी की नाम से जान याता है सामवेदी बैगरंथ है जिसे बारती दिहास में संगीत का जानक मान याता है यह भी बहुत स्रें कॉंपूटिशन इजाम में पूछने जाता है कि किस गरंथ को संगीत का जानक माने जाता है तो किस गरंथ को माने जाता है सामवेद याद रखने के लिए सारे गामा जो किस संगीत के लिए हैं और इस गरंथ का नाम भी क्या है सामवेद अब हम बात करेंगे चोठरी धर्म कंध, जिसका नाम है अधरमवेद, अधरमवेद की रचना अधरवा रिशी ने की, तब एस वेद में 731 मंत्र यां रिचारें, तब एस ग्रणद में शेह हयार पद है, गें पोड़े हैं अजलों के ये एक सब्सक्राइबừa करों टार एलिसे की अध्रम या कुछ ने कहले। इसमें मुक्यत है मानन जिल्वत के हर पैंडू के बारे में जानकारी देदी है जिसमें मुक्य रूप से ग्री, क्रिशी, मैपा, बिवा, परनेगी, राध चुना, राध भर्ती आधी शामिल है और थरुब यह कैसा बेद है जिसमें जादू तोनों का बनन मिलता है यही बहुत से कॉम्पूटिशन इसमें पूछने जाता है कि किस बेद में जादू तोनों का बनन किया है या कूंसा बेद जादू तोनों से सुन देता है तो कूंसा बेद है अथारव बेद अब हम बात करेंगे बाति इतिहास की जानकारी उपलवद कुरवाने वाले दूसरे सत्रोत इतिहासित गरंतों के बारे में जो की हमें बाति इतिहास की जानकारी उपलवद कुरवाती है सबी धर्म गरंटों को अच्छे रंग से समझने के लिए शेर विदावों की रजना किये है तो विदावन मुक्रते कितने हैं सिर्स जिसमें शिक्षा, जोतिश, कलब, ब्याकर्म, निरुक्त तदा शंद को शायल किया है हित्यारसिक गरंटों की जो विश्त्रित जानकारी है बैं मुक्रते पुरानों में कथाओं के मादियों से उप्रवद करोई जी है पुरानों को मुक्रते 18 मंगों में बंढ रके हैं हर्ता, पुरान मुक्रते कितने हैं? लेकिन इन 18 पुरानों मेंसे केवल पांच पुरानी ऐसे हैं जिससे हमें राज बंचों की जानकरी मिलती है लेकिन इन 18 पुरानों में मुक्यते मतस्य पुरान, बाई पुरान, विश्म पुरान, ब्राहून पुरान था बागवत पुरान को जामिल की जाने अब बात करते हैं एतियासिक उन ग्रंथों के वारे में जिनसे कि हमें अलग-अलग इतियास के वारे में जानकाई मिलती है जो जितने भी हमारे एतियासिक ग्रंथ हैं वे मुखेत है सर संस्कृत वाशा में लिखे लिए इन गरंतों को इस्त्रियों और शुद्रों को पढ़ने की मनाई थे अर्था इस्त्रियां और शुद्र इन गरंतों को नहीं पढ़ने पढ़ सकते थे इन गरंतों का जो उचारणे या पाठ है मों मंदरों में पढ़ने के दोरा किये दिया थे शर्ठपर्थ ब्रह्मन एक ऐसा पुराने जिसमें की इस्टरी को और धांगनी के नाम से समोधित किया है तदा जावल उपनिष्द एक ऐसा उपनिष्द है जिसमें की चार अर्षिमों का अर्था मुनिष्य का जीवन जिन चार अलग अलग वस्ताओं से होकर गुजलता है उसका बनन जावल उपनिष्द में किया गया है अगर आप बात करें समर्थी गुरंतों की तो समर्थी गुरंतों में जो सबसे प्राचीन समर्थी माली जाती है बैमनु समर्थी माली जाती है तो यह कॉश्चन भी बहुत सो कॉम्पटिशन जाम में पूछने जाता है कि सबसे प्राचीन समर्थी कौन से है तो कौन से है समरिति अब बोध धर्म की पाक्तरे तो बोध धर्म का मैं मुक्टतर दोवरकार की शाकाइं बनी थी हीनिया और महयां जो जात्र ग्रंथ है गर बोध धर्म का प्राचिन ग्रंथ है तदा इसमें बुद्ध के पूर्म जन्मों का बनन मिलता है तो यह भी बहुत सो ओक्मटिशन आपने पूछरे जाता है कि जात्र ग्रंथ किस धर्म से सुन्तित है तो किस धर्म से स्वन्तित है बोध धर्म से तता इसमें किसकी जनकर मिलती है बुद्ध के रिए पूर्व जन्मों की अब बात करें ही नियां का जो प्रमुक ग्रंथ है म थे जबस टोस्तोब मनें जन्हें तो एक कुछली प्लिद्न हें कि किस दरम का गरंद है तो किस दरम का ग्रंद है तरह, यह बहुत दरम की किस चाखः का गरंद है जिसमें की मुक्षे जो बुद्ध के जीवन च्रित्र को दर्शाया गया है। अब हम बारत करते हैं जैन साहिते की। जैन साहिते की जो प्राणबिक जानकारी है बैर करब सुत्र से प्रापत होती है। भगवती सुत्र जैन धर्म का परमुख गरन्थ है। जिसमें की महावीर के करत्र तथा उनके संकारिकों के साथ उनके स्वंध कैसे देने की जानकारी हमें रापत होती है। और गव्यक्षी हमटा। जिनने की विशुमपुद्ध या चनथ के नाम से भी जाना जाता है। यह भी बहुत से competition exam में पूछने जाता है कि चनक्य को हो और किस-किस नाम से जाने जाता है तो किस-किस नाम से जाने जाता है कोटिल्या, विशनुगुप्त और चनक्य एक ही देखते के नाम है तो चनक्य या कोटिल्या जी ने अर्द शांस्तर की रजना की जिससे की हमें मोरे काली इतिखास की जानकाली प्रापत होती है ये गरंत मुक्यत है 15 अधिकर्णों तता 180 प्राकर्णों में बांटा गिया है संस्कृत में किसी कव्य को लिखने का जो प्रापत्र क्यास है वो कलंड में किया किसने किया कलंड है तदा उन्होंने राज तरंगनी नामकर गरंत की रजना की जिसमें की मुक्यत है आठ तरंग है तो यह भी पूछनी आता है कि राज तरंगनी की रजना किसने की तदा इससे हमें किसकी जानकाली प्रापत होती है तो राज तरंगनी की रजना कलंड की तदा इससे हमें कश्मीर के यहास की जानकाली प्रापत होती है और इसमें मुख़त है आठ तरंग है अब बात करते हैं चर्च नामा की तो चर्च नामा की दिने कर अली एमद है जिसमें की हमें आर्वों की सिंद पर विजे की जानकारी प्राफत होती है आठ द्याई जो की संस्कृत भाषा का पहला ब्यात्रण का गरंथ इना में लता है उसके रचना पारpection ने की तो ये धी खोशन उस competition साम में पूशने जाता है की संस्कृत भाषा के ब्यात्रण का प्रतम गरंथ कोंसा का तो कुंसा घा, अष्ठा, ध्याई जिसकी रचना पार्नियमी ने की महावाश्य गरंट से हमें शुनगो के इतिहास के बारे में जानकारी प्रवत होती है तो आज हमने इतिहास की जानकारी उपराद दुकुराने वाले 237 तों दरम ग्रन तदा इत्यासित ग्रनतों के वरे में जाना अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेर करें तदा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद